होटल के जैसा एकदम जालीदार स्पॉन्जी ढोकला अगर आप घर में बनाकर खाना चाहते हो तो मैं आपको इस वीडियो में बिल्कुल होटल जैसा एकदम जालीदार और फुला फुला ढोकला बनाने का असली तरीका बताने वाली हूँ। साथ ही एक ही ढोकले को दो तरीके से तड़का लगाकर ढोकले को और भी टेस्टी कैसे बनाते हैं, ये भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। यकीन मानिए, अगर आप भी मेरे इस ढोकले बनाने के तरीके से ढोकला बनाएँगे तो आपका भी ढोकला बिल्कुल होटल के जैसा बनेगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें और आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ढोकले को बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप बेसन लिया है। इसी बेसन को एक छलनी में इसे छान कर लेना है। बेसन को छान कर लेने से क्या होता है कि जब हम ढोकले का बैटर बनाएँगे, तब बैटर में कोई भी लम्स नहीं पड़ेंगे। बेसन को छानने से बेसन एकदम सॉफ्ट भी बनता है। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही इसे छान कर सॉफ्ट बनाना है। अब हम और आधा कप बेसन लेंगे और इसे भी इसे अच्छे से छान कर लेंगे। ध्यान रखिए कि मैंने यहाँ पहले एक कप और बाद में आधा कप, ऐसा टोटल डेढ़ कप मैंने यहाँ बेसन लिया है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच चीनी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब हम एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। यहाँ एक बात याद रखना है कि ज़्यादा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे तो रिएक्ट होकर ढोकले की ऊपर की साइड थोड़ी सी लाल सर बन जाएँगी। साथ ही यहाँ एक बड़े नींबू का जूस डालेंगे। सबसे पहले इस बेसन को हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अब हम यहाँ ढोकले का बैटर बनाने के लिए बेसन में थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। ध्यान रखिए कि ढोकले का बैटर बनाने के लिए एक साथ ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। एक साथ पानी ज़्यादा ऐड करेंगे तो बैटर में लम्स पड़ेंगे और बैटर सॉफ्ट भी नहीं बनेगा और ढोकला भी जालीदार स्पॉन्जी बनने में बड़ी दिक्कत आती है। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही थोड़ा थोड़ा करके पानी इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए ऐसे फेंटते रहेंगे। इसे ऐसे चलाते हुए फेंटने से क्या होता है कि ढोकले का बैटर एकदम सॉफ्ट बनता है और बैटर में कोई लम्स भी नहीं पड़ेंगे और बैटर ज़्यादा पतला भी नहीं बनेगा, एकदम परफेक्ट इसका बैटर बनेगा। अगर बैटर को ज़्यादा पतला बनाएँगे तो ढोकला एकदम जालीदार और स्पॉन्जी नहीं बनेगा। ये देखिए, बिल्कुल ऐसा ही एकदम परफेक्टली इसका बैटर बनाना है। इस बैटर को फूलने के लिए 10 मिनट तक इसे ढककर रख देंगे। 10 मिनट के बाद ढोकले का बैटर थोड़ा सा फूलने के बाद हम क्या करेंगे कि इसमें Eno ऐड करेंगे। यहाँ मैंने Eno का एक pouch लिया है। Eno का पूरा pouch यहाँ नहीं डालना है, सिर्फ़ आधा Eno ही इसमें डालना है। बैटर में Eno ऐड करने के बाद बैटर को अच्छे से फेंटना है। ध्यान रखिए कि ढोकले का बैटर बनाते समय मैंने Eno ऐड नहीं किया था, क्योंकि 10 मिनट तक ढोकले का बैटर रखने से बैटर थोड़ा सा फूलता है अगर बैटर को और भी ज़्यादा फुलाना हो और ढोकला एकदम जालीदार स्पॉन्जी बनाना हो तो इस स्टेज पे Eno ऐड करेंगे और इसे अच्छे से फेंटेंगे। ये देखिए, जब मैंने 10 मिनट तक बैटर को भिगोने के बाद जितना बैटर था उससे दुगना बैटर Eno डालकर फेंटने से फुला फुला बना है। Eno डालने के बाद बैटर को जितना ज़्यादा फेंटोगे उतना ज़्यादा बैटर फूलेगा और जितना ज़्यादा बैटर फूलेगा उतना ज़्यादा हमारा ढोकला एकदम जालीदार और स्पॉन्जी बनेगा। ये देखिए, ढोकला बनाने से पहले Eno डालकर अच्छे से फेंटने से ढोकले का बैटर अच्छे से फूलकर एकदम परफेक्ट बना है, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला। ढोकला बनाने के लिए अब हम एक केक पैन लेंगे और उसे Oil से अच्छे से ग्रीस करेंगे। इससे क्या होता है कि ढोकला निकालते समय पैन को चिपकता नहीं और ढोकला आसानी से निकलने में मदद होती है। यहाँ मैंने पैन को Oil से अच्छे से ग्रीस करके लिया है। अब हम क्या करेंगे कि एकदम अच्छा सा फूलकर बना हुआ ढोकले का बैटर पैन में डाल देंगे। मैंने डेढ़ कप बेसन का बैटर बनाया है और ये सारा का सारा बैटर इस स्क्वायर के शेप के पैन में डालना है, क्योंकि इस पैन की साइज़ डेढ़ कप बेसन के बैटर के लिए एकदम परफेक्ट है। इस पैन में डेढ़ कप बेसन के बैटर का ढोकला अच्छा सा फूलकर एकदम जालीदार बनेगा। ढोकले को पकाने के लिए गैस पे कढ़ाई रखकर उसमें एक स्टैंड रखेंगे और उसमें दो कप पानी डालेंगे। जब कढ़ाई में पानी गर्म होगा तब ढोकले का बैटर वाला पैन इसमें ऐसे रख देंगे। इस पैन के लिए एक कढ़ाई की साइज़ एकदम परफेक्ट है। अब हम इसे ढककर रख देंगे। ढोकला पकाते समय गैस का फ्लेम पाँच से सात मिनट तक हाई रखना है और बाद में और सात मिनट तक गैस का फ्लेम मीडियम से थोड़ा सा ज़्यादा रखकर ढोकले को पकाना है। लो, पक गया हमारा Besan ka dhokla. अब नाइफ से चेक करना है कि ये पक गया है या नहीं। अगर नाइफ को ढोकला चिपकेगा नहीं तो समझो हमारा ढोकला एकदम परफेक्टली पक गया है। और ये देखिए, ये एकदम आसानी से परफेक्टली पक गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और ढोकले को थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये ढोकला थोड़ा सा ठंडा हो गया है। अब इसे कढ़ाई से बाहर निकालेंगे। ये देखिए, हमारा Besan ka dhokla बिल्कुल होटल जैसा फुला फुला सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। अब हम ढोकले को पैन से निकालने के लिए एक नाइफ लेंगे और ढोकले के किनारे पैन से अलग हो जाए इसलिए नाइफ से इसे ऐसे पैन से अलग कर देंगे। यहाँ मैंने नाइफ से ढोकले के चारों किनारे अलग किया है। अब हम इस ढोकले को एक थाली में निकालेंगे। ये देखिए, ये ढोकला ठंडा भी हो गया है और अच्छा सा पक भी गया है, इसलिए एकदम आसानी से पैन को बिना चिपके निकल गया है। अब हम चलते हैं इस ढोकले के लिए तड़के वाला खट्टा मीठा पानी बनाने के लिए। इसलिए गैस पे पैन रखकर एक बड़ा चम्मच Oil डालेंगे। Oil गर्म होने के बाद एक छोटा चम्मच राई डालेंगे और इसे भी तड़कने देंगे। राई अच्छे से तड़कने के बाद चार कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे।
हरी मिर्च डालने से तड़के वाला खट्टा मीठा पानी बहुत ही टेस्टी बनता है। यहाँ हरी मिर्च अच्छे से पक गई है। अब हम आठ से दस करी पत्ते को डालकर इसे अच्छे से फ्राई करके लेंगे। करी पत्ते डालने से भी हमारा खट्टा मीठा पानी बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे अच्छे से फ्राई करने के बाद एक चौथाई कप पानी डालेंगे। साथ ही स्वाद के अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच चीनी और आधा नींबू का जूस डालकर इसे चलाते हुए मीडियम गैस के फ्लेम पे इसे ऐसे पकाएँगे। ढोकले के इस तड़के वाले पानी में चीनी और नींबू का जूस डालने से तड़के वाला पानी थोड़ा सा खट्टा और थोड़ा सा मीठा बनता है। और यही तड़के वाला खट्टा और मीठा पानी जब हम ढोकले पर डालकर खाएँगे तो ढोकला खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तड़के वाले पानी को गैस के मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाने के बाद अब हम गैस को ऑफ़ करेंगे और इसे निकालेंगे। अब हम क्या करेंगे कि जो हमने ढोकला ठंडा होने के लिए रख दिया था, उसे ऐसे कट लगाएँगे। इस ढोकले को नाइफ से ऐसे लंबाई में कट करके लेना है। ये ढोकला ठंडा भी हो गया है और ये होटल के ढोकले जैसा पककर जालीदार और स्पॉन्जी बना है, इसलिए नाइफ से कट करते समय ये नाइफ को चिपक नहीं रहा है। एक साइड से लंबाई में कट करने के बाद दूसरे साइड से भी ढोकले को लंबाई में कट करके लेना है। ऐसा करने से ढोकले के स्क्वायर के शेप में छोटे छोटे पीसेस बनते हैं। जब हम ढोकले के इस स्क्वायर के शेप के पीसेस पर खट्टा मीठा पानी डालकर खाएँगे तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। कट लगाते समय बिना टूटे ये देखिए बिल्कुल होटल के जैसा एकदम सॉफ्ट और जालीदार स्पॉन्जी हमारा बेसन का ढोकला बनकर रेडी हो चुका है। ये देखिए कितना स्पॉन्जी और जालीदार बना है।
ऐसा सॉफ्ट।
जालीदार स्पॉन्जी ढोकला अगर आप मेरे इस ट्रिक के साथ घर में बनाएँगे तो आपका भी ढोकला बिल्कुल ऐसा ही बाज़ार जैसा एकदम सॉफ्ट, जालीदार और स्पॉन्जी बनेगा। और खाने वाले तो यकीन भी नहीं करेंगे कि आप इस ढोकले को घर में बनाया है। अब हम इस ढोकले को एक प्लेट में निकालेंगे और इसके ऊपर तड़के वाला खट्टा मीठा पानी जो बना कर रखा था वो इसके ऊपर डाल देंगे। हमारा बेसन का ढोकला बहुत ही सुपर और स्पॉन्जी बना है, इसलिए इसके ऊपर खट्टा मीठा पानी डालेंगे तो जाली के अंदर ये तड़के वाला पानी जाएगा। इसलिए जब हम ढोकला खाएँगे तो इसका टेस्ट खाने में खट्टा मीठा बनकर बहुत ही टेस्टी लगेगा।
मैंने यहाँ
ढोकला जितना खट्टा मीठा पानी सोख कर लेगा उतना पानी डाल दिया है। अब हम ढोकले की टेस्ट और भी बढ़ाने के लिए इसके ऊपर कटा हुआ हरा धनिया गार्निश कर देंगे। ये देखिए बन गया ना हमारा बेसन का होटल जैसा सॉफ्ट, स्पॉन्जी और टेस्टी ढोकला। इस ढोकले के कितने भी छोटे छोटे टुकड़े कर दो, इसके अंदर ये बहुत ही ऐसा जालीदार ही आपको दिखाई देगा। अब हम इसे सर्व करते हैं। अगर आप भी बिल्कुल ऐसा ही सॉफ्ट जालीदार स्पॉन्जी ढोकला बनाना चाहते हो तो तो बातें याद रखना है। जब हम ढोकले का बैटर बनाएँगे तब बेसन छान कर लेना है और सिर्फ चीनी, नमक, नींबू जूस और थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालना है। और दूसरी बात यह है कि ढोकला बनाने से पहले बैटर में Eno डालकर बैटर फूलने तक उसे अच्छे से फेंटना होगा।
बस इस दो ट्रिक के साथ आप ढोकला बनाएँगे तो बिल्कुल ऐसा ही बनेगा। अब हम ढोकले को दूसरे तरीके से तड़का लगाकर तड़के वाला ड्राई ढोकला कैसा बनाते हैं ये देखने वाले हैं। इसके लिए एक पैन गैस पे रखकर गर्म होने के बाद एक बड़ा चम्मच Oil डालेंगे। Oil गर्म होने के बाद एक छोटा चम्मच राई डालेंगे और इसे तड़कने देंगे। उसके बाद लंबाई में कटी हुई चार हरी मिर्च डालेंगे और इसे भी अच्छे से फ्राई करके लेंगे। उसके बाद छः से सात करी पत्ते डालेंगे और इसे भी अच्छे से फ्राई करके लेंगे। उसके बाद दो बड़े चम्मच नारियल का बुरादा डालेंगे और इसे भी ब्राउनी बनकर अच्छे से सेकने तक चलाते रहेंगे। ड्राई वाले ढोकले का टेस्ट तभी अच्छा लगता है जब नारियल का बुरादा हल्का सा ब्राउनी बनने तक उसे सेकेंगे। ब्राउनी बनने तक नारियल का बुरादा सेकेंगे तो ड्राई ढोकला बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ नारियल का बुरादा अच्छा सा ब्राउनी होने तक सेक गया है। अब हम इसमें ढोकले के कट किए हुए पीसेस डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए मसालों के साथ सेक लेंगे। ऐसा ड्राई वाला ढोकला आप भी बनाएँगे तो एक खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे एक बार खाएँगे तो बार बार बनाएँगे क्योंकि ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसके ऊपर हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया डालने से ड्राई वाला ढोकला और भी टेस्टी बनेगा। लो बन गया हमारा ड्राई वाला ढोकला। अब हम इसे सर्व करने के लिए चलते हैं। आप इस ड्राई वाले ढोकले को गर्मा गर्म खाएँगे तो भी अच्छा लगेगा और ठंडा होने के बाद खाएँगे तो भी अच्छा लगेगा। आप भी अपने घर में ऐसा ड्राई वाला ढोकला बनाएँगे तो घर के बड़े हुए बच्चे सभी इसे खाना बहुत ही पसंद करेंगे। दोस्तों, आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो आप भी इसे घर में ज़रूर ट्राई करके देखना, क्योंकि ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है।